नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, मैदान में जो व्यक्ति हार जाता है ना, तो मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है, लेकिन जो मन से हार जाता है ना, वो इंसान कभी जीत नहीं सकता। मन को अपने ऊपर हावी मत हो, हमेशा मन पर हावी रहो। मन आपके कब्जे में होना चाहिए, मन पे आप सवार रहो, मन आप पर सवार नहीं रहे। ये प्रयास जीवन पर्यंत आपका होना चाहिए, तभी जीवन सुखी होगा। ओम नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, उनतीस जुलाई 2022 से 24 नवंबर 2022 तक बृहस्पति देव 119 दिन के लिए मीन राशि, स्वराशि मीन में वक्री हो रहे हैं। 12 राशियों पर क्या प्रभाव रहेगा, इस वीडियो को लेकर आपने सामने हो। जब 10-12 दिन पहले यानी 12 जुलाई के आ, के दिन जब मैं शनिदेव वक्री हो रहे थे, कर्मफलदाता वक्री हो रहे थे, तो जब मैं वीडियो बना रहा तो बहुत से लोगों के सवाल थे कि साहब शनिदेव भी वक्री हो रहे हैं और बृहस्पति देव की जो बहुत ही प्रभावशाली ग्रह है। ग्रह काउंसिल में दोनों देवताओं का अपना प्रभाव है, एक कर्मफलदाता तो एक, एक धर्मफलदाता है। कर्म और धर्म के कारकत्व शनिदेव और बृहस्पति देव के पास में है। और ये 119 दिन लगभग 4 महीने के आसपास वक्री रहेंगे, क्या प्रभाव रहेगा, इस विषय को लेकर आपके सामने हूं। 2 या 3 मिनट थोड़ी सी जानकारी दूंगा। आपको लगता है ये जानकारी नहीं सुनना है तो आप फॉरवर्ड कर दीजिएगा और राशिफल पे चले जाएंगे, लेकिन इस जानकारी को समझिएगा। ये जीवन भर का अनुभव जो आपके सामने रख रहा हूं, मैं व्यर्थ नहीं बोल रहा हूं, आपके काम आएगा। बृहस्पति देव मीन राशि में 29 जुलाई 2022 सुबह दो बजकर नौ मिनट पर वक्री होंगे और 24 नवंबर 2022 तक ये वक्री रहेंगे। स्वर्ण राशि मीन में बृहस्पति देव वक्री और वक्री शनिदेव जो स्वराशि मकर में संचरण कर रहे हैं, दृष्टि संबंध से त्रिएकादश संबंध है, तीसरी दृष्टि से बृहस्पति देव को देख रहे हैं और बृहस्पति देव का किसी भी रूप में शनिदेव से संबंध होना मणिकांचन योग होता है। अब शनिदेव की दृष्टि भी अमृत हो गई और जिस समय बृहस्पति देव राशि परिवर्तन कर रहे हैं उस समय वृषभ लगन है और बृहस्पति देव शनिदेव के नक्षत्र यानी उत्तर भाद्रपद नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। जब तक ये वक्री रहेंगे शनिदेव के नक्षत्र में रहेंगे। वृषभ राशि लगन में है, जब राशि पर लग्ने शुक्र मिथुन राशि दूसरे भाव में और सूर्यदेव चंद्रदेव बुधदेव कर्क राशि में, राहुदेव और मंगलदेव मेष राशि 12वें भाव में है। मीन राशि में बृहस्पति देव 11वें भाव में जब राशि परिवर्तन कर रहे हैं और स्वराशि मकर में शनिदेव 12वें भाव में, सूर्यदेव चंद्रदेव बुधदेव बृहस्पति देव का पंचम नवम संबंध है। बृहस्पतिदेव शुक्रदेव चतुर का चतुर्दशम संबंध है सूर्यदेव, चंद्रदेव, बुधदेव, शनिदेव का समसप्तक संबंध है। राहुदेव, केतुदेव समसप्तक, बृहस्पति देव और शनिदेव त्रिएकादश संबंध, मंगलदेव और शनिदेव का चतुर्दशम संबंध, सूर्यदेव, चंद्रदेव, बुधदेव पर राहुदेव की संचरण कर रहे, मंगलदेव की चतुर्दष्टि, सूर्यदेव, चंद्रदेव, बुधदेव स्वराशि मकर में संचरण कर रहे हैं और शनिदेव, सूर्यदेव, चंद्रदेव और बुधदेव स्वराशि मकर में संचरण कर रहे हैं। शनिदेव जो भाग्य स्थान में संचरण कर रहे हैं उनकी समसप्तक दृष्टि है, मतलब शनिदेव और इन तीनों देवों का आपस में समसप्तक संबंध है। शनिदेव को सूर्यदेव, चंद्रदेव, बुधदेव को भी सप्तम दृष्टि से देख रहे हैं, मतलब सूर्यदेव भी देख रहे हैं और शनिदेव भी देख रहे हैं, दोनों देख रहे हैं, दृष्टि संबंध है आपस में। केतुदेव पर शनिदेव की दशम दृष्टि है। ये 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 जिस समय बृहस्पति देव राशि परिवर्तन कर रहे हैं, रात सुबह दो बजकर नौ मिनट, उस समय की ग्रह योगागों की स्थिति है। इन संपूर्ण ग्रह योगागों का क्या प्रभाव रहेगा, यह विश्लेषण लेकर मैं आपके सामने। बृहस्पति देव नव ग्रहों में परम उच्च पद पर विराजमान है, देवगुरु के पद पर विराजमान। बृहस्पति देव धर्म, धन, स्वास्थ्य, उच्च पद, सुख, सौभाग्य, उन्नति, समाज में वर्चस्व, ज्ञान, शिक्षा, शादी, संतान का प्रतिनिधित्व करते हैं। अब इसके बिना जीवन क्या रहेगा? तो सर, हमारे जीवन के सर, सर्वांगीण विकास के कारक शनिदेव और बृहस्पति देव है। और बृहस्पति देव सर्वाधिक सौम्य और शुभ ग्रह है। जिस भाव में बैठते हैं कहते हैं कि हानि करते, लेकिन जिस भाव को देख लेते हैं शुभ फलों में वृद्धि करते हैं। पांचवी, नौवीं और सातवीं दृष्टि बृहस्पति देव की, उनकी दृष्टि में अमृत है। और पिछले कई वर्षों का जो अनुभव है वो आपके सामने रख रहा हूं कि जातक की जन्म कुंडली में कैसा भी दुर्योग हो, लेकिन यदि लगन भाव में बृहस्पति विराजमान हो गए तो सारे दोष दूर। बृहस्पति देव को नीति और धर्म के साथ विद्या का मान विद्वान माना है। मुख्य कारक है ज्ञान और विवेक का और विद्या का बृहस्पति देव। धनु मीन का स्वामी है और ज्योतिषी भाषा में कर्क राशि में उच्च और मकर राशि में नीच का माना गया। उनतीस जुलाई को उत्तर भाद्रपद नक्षत्र के चौथे चरण में रहेंगे और 25 अगस्त को उत्तर भाद्रपद के तीसरे चरण में रहेंगे। 23 सितंबर को उत्तर भाद्रपद नक्षत्र के दूसरे चरण में और उनतीस अक्टूबर को उत्तर भाद्रपद नक्षत्र प्रथम चरण में रहेंगे। यानी शनिदेव के नक्षत्रों में बृहस्पति देव का संचरण है। मित्रों साथियों, जब सौम्य ग्रह, जब शुभ ग्रह वक्री होता है तो शुभ फल प्रदान करता है, इसलिए भयभीत होने की जरूरत नहीं है। ग्रह अपनी राशि में हो, उच्च राशि में हो, मित्र राशि में हो, शुभ माना गया। और स्वराशि मकर में शनिदेव संचरण कर रहे हैं और वक्री हो रहे तो शुभ फल देंगे। तो शनिदेव और बृहस्पति देव का मिलन और दोनों ही वक्री अवस्था में संचरण कर रहे हैं, लाभ देंगे, भयभीत होने की जरूरत नहीं। फिर भी पूर्णता जो फलादेश है वो आपकी जन्म कुंडली के आधार पर किया जा सकता है कि आपकी जन्म कुंडली में बृहस्पति देव और शनिदेव की स्थिति क्या रहेगी। मित्रों और साथियों, ये 119 दिन कैसे रहेंगे बृहस्पति देव और शनिदेव की युति के दृष्टि संबंध के, इस विषय पे बात करूंगा। राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, नाम राशि पर आधारित है और राशिफल सबके लिए ही है, चाहे वो पुरुष हो चाहे नारी, चाहे बच्चे चाहे वयोवृद्ध। तुला राशि की बात करूंगा मैं कि नक्षत्र गणनाओं के आधार पर जो बृहस्पति देव वक्री हो रहे हैं स्वराशि मीन में, तुला राशि वालों के लिए क्या फलादेश कर रहे हैं, क्या राशिफल। तुला राशि वालों के लिए बृहस्पति देव तीसरे और छठे भाव के स्वामी होकर छठे भाव स्वराशि मीन में 119 दिन के लिए वक्री हो रहे हैं, यानी 29 जुलाई 2022 से 24 नवंबर 2022 तक बृहस्पति देव वक्री अवस्था में स्वराशि मीन में छठे भाव से संचरण करेंगे। छठे भाव में विराजमान बृहस्पति देव पंचम पूर्ण दशि दसम भाव में अपनी उच्च राशि कर्क को देख रहे हैं। सप्तम दशि कन्या राशि द्वादश भाव पर और नवम दशि वृश्चिक राशि दूसरे भाव पर रहे। तो बारहवां भाव धन भाव और छठा भाव। बारहवां भाव व्यय का भाव है, मोक्ष का भाव है, विदेश का भाव है। दूसरा आपका परिवार है, आपका कुटुंब है, आपका धन है, आपकी वाणी है। और छठा भाव रोग ऋण रिपु वहां विराजमान है। लोगों के अनुभव के आधार पर मैं कह सकता हूं जो मैंने पढ़ा है, लेकिन मैं उसे सहमत नहीं हूं। लेकिन कहते हैं कि छठे भाव में बृहस्पति की उपस्थिति इतनी कंफर्टेबल नहीं है। बृहस्पति यहां अपने आप को असहज महसूस करते हैं। कालपुरुष की कुंडली में घर बुध का है, बुधदेव का है, और बुधदेव और बृहस्पति के वैचारिक मतभेदों के कारण बृहस्पति देव यहां स्वयं को अनकंफर्टेबल महसूस करते हैं, ऐसा संकेत। लेकिन इस बात को भी देखना होगा कि बृहस्पति देव स्वयं अपनी स्वराशि मीन में वक्री अवस्था में विराजमान है और बृहस्पति देव की पंचम दृष्टि दसम भाव पर, सस नामक पंच महापुरुष योग में विराजमान शनिदेव की सप्तम दृष्टि कर्म स्थान पर दसम भाव पर पर है। इस वजह से प्रतिकूल परिस्थितियों के बावजूद भी सफलता अपने स्वभाव के अनुसार बृहस्पति देव यहाँ लाभ जरूर देंगे। फिर भी छठे भाव में बृहस्पति देव के संचरण करने की वजह से व्यवसायिक लेन देन के मसलों में प्रिवेंशन बेटर देन क्योर, यानी सावधानी अपेक्षित है। यदि आप बैंक से कोई लोन ले रहे हो तो डॉक्यूमेंट देख लेना अच्छी तरह, वकील के साथ बैठकर अपने डॉक्यूमेंट अच्छे कर लेना। कोई प्रतियोगिता, कोई कंपटीशन है, जॉब संबंधी कोई मसला है, पूरे एफर्ट लगाई, लापरवाही से बचिएगा। ऐसा मेरा अनुभव है। अब मैं व्यवसाय, नौकरी, आर्थिक दृष्टिकोण से तुला राशि वालों के लिए बात करूंगा। ये अनुभव है भाई, क्योंकि तुला राशि वालों के लिए चतुर्ढैया भी है और ये 17 जनवरी तक रहेगा 2023 तक। तो मेरा मित्रों से निवेदन है कि जो मेरा अनुभव है, शनिदेव और बृहस्पति का दृष्टि संबंध है और संपूर्ण गणनाओं की मैं बात कर लूं तो मित्रों साथियों, समय, कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय के हिसाब से सफलता तो देगा। और चतुर्ढैया लाभकारी है भाई, क्योंकि शनिदेव और बृहस्पति का दृष्टि संबंध है। जो कारोबार में अनावश्यक उतार चढ़ उसमें कमी आएगी, आप देख लेना। बस व्यवसाय और नौकरी को लेकर आप अपने धैर्य और संयम से काम किया तो ये 119 दिन कोई तकलीफ नहीं आएगी। बस धैर्य और संयम रखना, स्व अवलोकन रखना, हमेशा अपनी गलती देखने की कोशिश करना और परिवार को अपने साथ रखना और पारिवारिक सदस्यों की सलाह मशवरा के साथ व्यवसाय में आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे तो अवश्य लाभ मिलेगा। आपकी परिश्रम, आपकी मेहनत आपको लाभ दिलाएगी। कारोबार में धन की प्राप्ति होगी, अवसर मिलेगा व्यवसाय विस्तार का। नए कार्य के प्रति पारिवारिक सदस्यों के कारण मनोनुकूल रुझान और लाभ मार्ग प्रशस्त होगा। प्रतिष्ठित और रसूखदार लोगों से संपर्क बढ़ने के कारण मान सम्मान, धन संबंधी समस्या का समाधान भी मुझे नजर आ रहा है। कारोबार में नए पार्टनर आपको मिल सकते हैं, ऐसे संभावना नजर आ रही और उसका लाभ भी आपको मिलेगा। जॉब को लेकर अच्छे अवसर का संकेत नजर आ रहा है। जॉब संबंधी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी, नए जॉब संबंधी अवसर आपके सामने रहेंगे और जो आप काम कर रहे हैं उन कार्यों की सराहना होगी। कार्यस्थल पर आपका मान सम्मान अच्छा रहेगा, बॉस आपके कार्य से प्रसन्न रहेंगे और कार्यस्थल पर किया गया कोई भी परिवर्तन आपके लिए बड़ा उत्तम रहेगा। पारिवारिक सदस्य, छोटे भाई बहन, सहकर्मियों और सहयोगियों का मनोनुकूल सहयोग मिलने के कारण कैरियर, नौकरी, व्यवसाय, कामकाज को लेकर एक अलग छवि बनेगी, एक अलग अवसर मिलेगा। और मैं तो गोचर की बात कर रहा हूं, जो मेरा अनुभव है, और वो ये कह रहा है कि आपकी जो मेहनत है, आपका जो रुझान है वो परिश्रम की ओर है। जब व्यक्ति का रुझान परिश्रम, संघर्ष और चैलेंजेस को स्वीकार करता है ना, तो सफलता द्वार पे खड़ी रहती है, आपको सफलता मिलेगी। ये चतुर्धैया आपको लाभ देगी। भय और भ्रम और भ्रांति से बाहर आइएगा साथियों। मनो मनोनुकूल कारोबारी यात्राओं का योग और लाभ मिलेगा। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से बृहस्पति का छठे भाव स्वराशि मीन में वक्री होना और छठे भाव में विराजमान बृहस्पति की नवम दृष्टि कुटुंब भाव पर है, दूसरे भाव पर है। और बृहस्पति देख रहे, बृहस्पति की दृष्टि में अमृत है, तो कुटुंब के साथ जो क्लेह है, जो परेशानी, जो कष्ट है, उसमें कमी आएगी। जीवन में एक अच्छा पारिवारिक माहौल मिलेगा, जीवन सुख शांति की ओर अग्रसर होगा। परिवार के लोग एक दूसरे की भावनाओं की इज्जत करेंगे, कदर करेंगे। जो अनावश्यक भय, भ्रम, जो कलह, कष्ट, इन परेशानियों से आपको छुटकारा मिलेगा। आसपास का वातावरण, समाज, परिवार, रिश्तेदार, साथी, इन सबसे सहयोग भी मिलेगा और प्यार भी मिलेगा। आपसी रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी और सामाजिक कामों में आप बहुत अच्छा आगे बढ़कर हिस्सा लेंगे। जो बहुत ही बिलो पॉवर्टी लेवल के साथ खड़ा है, उस व्यक्ति के साथ खड़ा होने का आपका मन करेगा, उसको आप सपोर्ट करेंगे। तो सामाजिक कार्यों की जो रुचि है, इस कारण आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी। अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा और घूमने फिरने का अच्छा अवसर मिलेगा। पारिवारिक सदस्यों का जो सहयोग है वो आपके लिए अनुकूल है, लेकिन साथियों दायरों का उल्लंघन नहीं होना चाहिए, मर्यादाओं का उल्लंघन नहीं होना चाहिए। परिवार आपके साथ खड़ा है, आप शादीशुदा ससुराल पक्ष भी आपके साथ खड़ा है, ननियाल पक्ष भी आपके साथ और ददियाल पक्ष भी आपके साथ, सारे लोग आपके साथ खड़े। बस आप अपने दायरों का, अपनी मर्यादाओं का पालन करें और पारिवारिक आवश्यकता और पारिवारिक लोगों से थोड़ा सा प्यार से पेश आए तो भाई कष्ट नहीं है। तुला राशि की विद्यार्थी और युवाओं की लेकर मैं शिक्षा और कैरियर की बात करूं तो क्योंकि छठे भाव में स्वराशि मीन में बृहस्पति वक्री हो रहे हैं और शनिदेव से दृष्टि संबंध भी है, तो परिश्रम का पूर्ण लाभ मिलेगा, मेहनत का पूर्ण लाभ मिलेगा। जो चैलेंजेस, जो भागदौड़, जो उहापोह की स्थिति, उसमें कमी आई। शिक्षा के दृष्टिकोण से सुफलों की प्राप्ति होगी।
पढ़ाई में मन लगेगा, रुचि अच्छी रहेगी। नक्षत्र गणना इस बात का सही परिश्रम और मेहनत का पूर्ण फल प्राप्त होगा, उसके साथ ही परिवार आपके साथ खड़ा होगा और परीक्षा परिणाम अच्छे रहेंगे, मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। युवा प्रतियोगी अपनी मेहनत अपनी परिश्रम के बल पर इंटरव्यू में आगे बढ़ने का मौका, और आप शोध में हैं, यूपीएससी की तैयारी करें तब भी अवसर आपके लिए अच्छा रहेगा। हाँ, निजी संबंधों को लेकर मन भटकाव की ओर है तो उसको थोड़ा सा ठीक करिएगा और संबंधों में दगा अच्छा नहीं रहेगा, इस पर थोड़ा सा काम करिएगा। विशेष रूप से मैनेजमेंट, लॉ, पत्रकारिता, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मीडिया के क्षेत्र में अध्ययनरत विद्यार्थियों को परिश्रम का अच्छा संकेत नजर आ रहा है, लाभ मिलेगा। तुला राशि वालों, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से कोई मुझे विशेष परेशानी नजर नहीं आ रही, फिर भी मौसम परिवर्तन होना भाई, गर्मी गई है, बरसात है और बारिश का मौसम पूर्णतः अब प्रारंभ हो गया है, तो यदि हड्डियों में दर्द, वायु विकार, कमर, पीठ, पेट संबंधी कोई परेशानी है ना, तो चिकित्सा में लापरवाही नहीं, तुरंत दवा ले, डॉक्टर को दिखाए। खान पान पर थोड़ा सा ध्यान रखें। शराब, सिगरेट, बीड़ी, गुटखा, ये थोड़ा आपके लिए ये चार महीना सावधानी का संकेत है। इससे जरा यदि शुगर या ब्लड प्रेशर है तो तुरंत चिकित्सा का सहारा भी लीजिए। अनुभव के आधार पर आंकलन था। अब विशेष सावधानी क्या है तो अत्यधिक आत्मविश्वास, आपकी जिद, आपका अहंकार व्यवसाय को लेकर हानि का संकेत दे रहा है। जिद नुकसान दे सकती है, अहंकार नुकसान दे सकता है। आपकी कार्यशैली भले आपको लाभ मार्ग में हानि दे जाए, वरना सफलता तो मिलेगी। बस कार्यशैली में थोड़ा सा अपनापन, थोड़ा सा प्यार, लोगों की सुनने की आदत, आपका स्वभाव बहुत अलग तरह का है। कब आप आक्रामक हो जाए खुद को भी आपको नहीं पता, तो इस पे थोड़ा सा कंट्रोल करिएगा। और एक बात कहना चाहूंगा, नौकरी में परिवर्तन मत करें तो अच्छा रहे, नहीं करना आप। थोड़ा सा कामकाज में समझौतावादी नीति अपनाइए। समस्याओं का जो समाधान है, वार्तालाप और समझौतावादी निकालने का नीति से निकालने का प्रयास करें तो अच्छा रहेगा। क्या उपाय करें? सबसे बड़ा उपाय है नैतिकता का दामन पकड़ कर रखें, अनैतिक कार्य नहीं करें। अपने जीवन साथी के प्रति वफादारी अद्भुत उपाय। और फिर हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत यदि चार महीना श्री शिवाय नमस्तुभ्यम इस मंत्र का जाप करते, ग्यारह बेलपत्र शिवलिंग पे चढ़ा देते, अद्भुत रहेगा। ये आप इतना कर लीजिए। और हर रोज सुबह सुबह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा आपके लिए। तीन मुखी रुद्राक्ष एक दाना, काजू रुद्राक्ष एक दाना और बारह मुखी रुद्राक्ष एक दाना धारण करना उत्तम लाभ और सफलता का संकेत देख लिया गया पहन के। नमन। पुनः मेरे मित्रों से निवेदन है, प्रिय दर्शकों और मित्रों और साथियों, ये आंकलन अनुभव के आधार पर था ज्योतिष के, कोई दबाव, कोई भय, कोई भ्रांति नहीं साथियों, आपका अपना हूं। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर आंकलन लेके आया, लेकिन ये दबाव नहीं दे रहा हूं कि मेरी बात को आप मान लें। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आप ही के पास में था, आप ही के पास में और आप ही के पास रहेगा। मानो न मानो आपकी मर्जी। और साथियों, साधारण सा व्यक्ति हूं, ज्योतिष से प्रयास करता हूं, मेरा राष्ट्र मेरे लिए सर्वोपरि है, इसी भाव से आता हूं, तब भी मानव स्वभाव है, भूल हो सकती है और उस भूल के लिए दोनों हाथ जोड़कर विनम्र भाव से क्षमा मांगता हूं। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनि भगवान के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है। और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग बीस से पच्चीस पचास लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।